ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। क्या आप जानते हैं कि सुहाग की सामग्री का दान क्यों किया जाता है? कहीं आप भी तो नहीं करती सुहाग की सामग्री का दान? शिवपुराण की कथा से जाने सुहाग की सामग्री को दान क्यों किया जाता है, इसके दान करने से क्या होता है, इसका कारण क्या है। तो शिवपुराण की कथा कहती है कि भारत की भूमि की सौभाग्यवती माताओं की एक मन की अभिलाषा होती है कि जब उसके प्राण छूटे तो वो अखंड सौभाग्यवती धारण करके पति के कंधे पर, पुत्र के कंधे पर ही शमशान घाट पहुंचे। ये हमारी भारत की माताओं का संकल्प है, उनके मन का भाव है। श्रावण मास की शिव पुराण की कथा कहती है कि जब हमारे यहाँ बेटी को विदा किया जाता है पहली बार, जब उसके पाँव में बिछुए पहनाए जाते हैं तो वो बिछुए अलग-अलग नहीं होते हैं, वो बिछुए चैन से एक दूसरे से बंधे हुए होते हैं। उसको अलग-अलग वाले बिछुए क्यों नहीं पहनाए जाते? तो वो इसलिए नहीं पहनाए जाते कि जैसे ये बिछुए एक दूसरे से पाँव में बंधे हुए हैं, ठीक वैसे उस बेटी की ज़िंदगी, उस बेटी की जोड़ी अंतिम श्वास तक ऐसी ही बंधी रहे। ये वर्णन है इन बिछुओं का। इसलिए सुहाग की चीज़ों को जोड़े से ही पहना जाता है, चाहे चूड़ी हो या बिछुए, दोनों को जोड़ी से ही पहनना चाहिए, एक एक नहीं। श्रावण मास की शिव पुराण की कथा कहती है कि माता पार्वती और गंगा माता ने चतुर्मास में जितना सुहाग का सामान दान किया है, उनके बराबर दुनिया की कोई भी स्त्री ने सुहाग के सामान का दान नहीं किया। वो चातुर्मास के प्रतिदिन सुहाग का सामान का दान करती थी। शिव पुराण की कथा कहती है कि सुहाग के सामान को कभी भी प्लास्टिक की डलिया में दान नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक एक पुराण को उठाकर देख लीजिए, एक एक बुक को उठाकर देख लीजिए, उसमें कहीं भी नहीं लिखा कि प्लास्टिक की डलिया में सौभाग्य के सामान का दान किया जाए। उसमें ये लिखा है कि बांस की टोकरी में, बांस की डलिया में ही सौभाग्य की वस्तु का दान करना चाहिए। क्यों? क्योंकि बांस वंश की वृद्धि करता है, बांस सौभाग्य की वृद्धि करता है। जैसे बांस का पौधा बढ़ते चला जाता है, उसी तरह जब बांस की डलिया में सुहाग का सामान दान किया जाता है तो उस स्त्री का सौभाग्य वैसे ही बढ़ता चला जाता है। वहीं यदि सावन के महीने में सुहाग के सामान में हरी चूड़ियां दान की जाती है तो इसका फल दो गुना बढ़ जाता है, क्योंकि हरा रंग माता गौरी को बहुत पसंद है। और यदि माता गौरी के मंदिर में जाकर अगर आप हरे रंग की चूड़ियां उनको पहनाती हैं या फिर वहां दान करती हैं तो इससे माता गौरी प्रसन्न होकर आपके सुहाग की आयु लंबी कर देती हैं। और वहीं सुहाग की अन्य वस्तुओं का दान करने से माता गौरी आपकी सुख समृद्धि में भी वृद्धि कर देती हैं। हर हर महादेव, जय उमापति महादेव।